हेलो एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं Abetment, जो कि सेक्शन नंबर 107 से लेकर के 120 ऑफ IPC में आता है। अब Abetment स्टार्ट करने से पहले मैं ये बता दूं, मैंने इसकी ट्रिक्स नहीं करवाई हैं क्योंकि Abetment में आज सच कुछ ट्रिक्स हैं नहीं। सबसे पहले मैं इसमें आपको बताऊंगी Abetment और Abetment का मीन्स का पोर्शन, जैसे कि Abetment के मोड्स क्या-क्या होते हैं, वो हमारा फर्स्ट पोर्शन हो जाएगा। सेकेंड पोर्शन होगा हमारा लाइबिलिटी। लाइबिलिटी किसकी लाइबिलिटी आ जाएगी? लाइबिलिटी ऑफ एबिटर। तो उसमें हमारे सारे सेक्शंस कवर हो जाएंगे, बाकी मिसलेनियस जो सेक्शंस बचेंगे वो हम कर लेंगे, ठीक है। तो दो पोर्शन में मेनली मैं आपको Abetment स्टार्ट करवाऊंगी। तो चलिए करते हैं। अब देखो, अगर आपको Abetment का इंट्रोडक्शन करना है तो क्या होगा? देखो, सबसे पहले ये बात आती है कि इसका प्रिंसिपल क्या है। Person may not directly participate but enable others to commit crime through other means, ठीक है। अब देखो, सबसे पहले मैंने आपको ये बहुत पहले बताया था कि क्रिमिनल लॉ में किस चीज़ को कल्पेबल किया जाता है? इंटेंशन को। किसको? mens rea को, ठीक है। अब मान लो वो mens rea कोई दूसरा इंसान कर रहा है ट्रांसफ़र ऐसे इंसान को जिसका खुद का कोई इंटेंशन नहीं है और वो दूसरा इंसान वहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, या फिर उसने डायरेक्टली उस जगह को कुछ इफेक्ट नहीं किया है, तो क्या होगा, है ना? तब उस चीज़ में कैसे किया जाएगा? वैसी सिचुएशन की बात हो रही है कि Abetment, Abetment यानी कि आप किसी और को इंस्टिगेट कर रहे हो, किसी और को प्रभावित कर रहे हो, तो वही चीज़ है। Person may not directly participate, आप डायरेक्टली पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हो, उस जगह पे नहीं हो, तो आपको सज़ा कैसे मिलेगी? ये तो होगा ना कि आपने वहाँ पे तो कोई एक्ट नहीं किया, आप वहाँ पे प्रेजेंट नहीं हो, तो आपके इंटेंशन को यहाँ पे क्या किया जा रहा है, ऑफेंस बताया जा रहा है। Enable others to commit crime through other means, ठीक है। Hence the degree of culpability will depend on the role of each one in the commission of crime. आपका क्या रोल है उस चीज़ में, वैसी आपकी कल्पेबिलिटी डिपेंड करेगी, ठीक है। अब इसके बाद डिग्री ऑफ कल्पेबिलिटी, ये हालांकि ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। अलग-अलग तरीके के लोग होते हैं, कौन से? प्रिंसिपल और एक्सेसरी। आप क्या हो, या, या तो आप प्रिंसिपल हो या तो दो तरह के लोग होते हैं, पहला होता है प्रिंसिपल, दूसरा होता है एक्सेसरी। प्रिंसिपल क्या होता है फर्स्ट डिग्री में, हु कमिट्स द क्राइम। दूसरा क्या होता है सेकंड डिग्री में, जो कि प्रेजेंट है वहाँ पे। एक्सेसरी में क्या है, before the fact counsels procures commands, वो कमांड प्रोक्योर करता है, एंड आफ्टर द फैक्ट यानी कि हार्बर या फिर असिस्ट करता है, बाद में उसको बच बचाव करता है, ठीक है। अब इसमें देखो जो बहुत इंपॉर्टेंट केस है, कौन सा केस है, Kartar Singh versus state of Punjab. इसमें Abetment को मेनली डिफाइन किया गया है, तो हमें ये बीच का पोर्शन जो है इतना ज़रूरी नहीं है। इंपॉर्टेंट पोर्शन ये है कि आप इसका प्रिंसिपल यानी कि इंट्रोडक्शन, इसको इंट्रोडक्शन भी बोल सकते हैं, इंट्रो लिखो कि हो सकता है इंसान वहाँ पे प्रेजेंट ना हो, पर उसका जो mens rea है वो क्या किया है, उसने अपना ट्रांसफ़र किया है ऐसे इंसान को जिसका खुद का कोई इंटेंशन नहीं है, ठीक है। Others to commit through other means, ठीक है। तो इसमें Kartar Singh, uh, versus state of Punjab में Abetment को डिफाइन कैसे किया गया है, देखो, uh, it explain that abet can be defined as meaning to aid, ठीक है। क्या होता है एड, असिस्ट, क्या क्या होता है, एड होता है, असिस्ट होता है, कमांड होता है, प्रोक्योर होता है। क्या प्रोक्योर करना होता है? काउंसिल, इंड्यूसमेंट, इनकरेज। इनकरेजमेंट भी होता है, ये बात याद रखना। कोई आपको इनकरेज करे, हाँ हाँ ये तो बहुत अच्छा काम है और वो काम गलत है, तो आप इसको एज अ डिफेंस में तो नहीं ले सकते कि सामने वाले ने मुझे इंकरेज किया था, बल्कि जिसने इंकरेज किया था वो ये भी नहीं बोल सकता कि मैंने तो वाहवाही में किया था। नहीं, अगर आपने इस इंटेंशन से किया था कि आप सामने वाले को इंकरेज करोगे तो वो इंसान वो गलत चीज़ कर लेगा, तो इंकरेजमेंट भी जो है वो Abetment में आ गया। ठीक है, देखो एड और असिस्ट तो हमें समझ में आता है, कमांड भी समझ में आता है कि आपने उसको डायरेक्ट डायरेक्ट ऑर्डर दिया। अब ये प्रोक्योर और काउंसिल यानी कि उसको समझाना वगैरह, इंड्यूसमेंट हम पढ़ेंगे, inducement one of the important, uh, essential है, है इसमें, और इनकरेजमेंट। ठीक है, समझ में आ गया Kartar Singh versus state of Punjab. Next इसके बाद दो सेक्शंस आते हैं। हमने कौन सा सेक्शन किया है? 106 अभी कर लिया है। ठीक है, सॉरी 106 नहीं, हमने इंट्रोडक्शन किया है, आई एम सो सॉरी, हमने किया है अभी इंट्रोडक्शन। अब सेक्शन नंबर 107 में क्या है? Abetment ऑफ अ थिंग। क्या है? Abetment ऑफ अ थिंग है, और 108 में एबेटर डिफाइंड है। ठीक है, तो ये हमारा फर्स्ट पोर्शन हो गया। अभी हम करेंगे इसे, ये मैं आपको बता रही हूँ कि क्या-क्या करने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले आता है मोड्स ऑफ Abetment. ये किसमें आ गया? Abetment में ही आ गया, 107 के अंडर ही। अब मोड्स ऑफ Abetment क्या क्या है? instigation है। अब मोड्स ऑफ Abetment से पहले मैं आपको और वही ची-, कुछ चीज़ें बताना चाहती हूँ, जैसे कि, अ, देखो, essence of Abetment is active and intentional, uh, assistance of a person to the perpetrator of the offence. ठीक है, अब इसमें सिंपल सी बात यह है कि Abetment का एसेंस क्या है? एक्टिव एंड इंटेंशनल असिस्टेंस। किसी को आप असिस्ट कर रहे हो, ठीक है, क्या कर रहे हो? असिस्ट कर रहे हो, पर कैसे? एक्टिवली, एक्टिवली असिस्ट कर रहे हो आप किसी को, साथ ही साथ आप क्या कर रहे हो? इंटेंशनल, उसमें क्या है? इंटेंशंस भी इन्वॉल्व हैं, तो उसको बोलेंगे हम, अ, एसेंस ऑफ Abetment. ठीक है, अब इसमें क्या था, एक केस है Sanju versus state of Madhya Pradesh, उसमें मैं सिंपली आपको ये बता देती हूँ हेल्ड क्या हुआ था, that it is essential to keep in mind that while considering the law related to Abetment, Abetment का लॉ कंसिडर करने के लिए the requirement of mens rea is a pre condition for liability. बहुत इंपॉर्टेंट है ये बात कि मेंस रिया होना चाहिए। मैं मान लो आपको इनकरेज कर रही हूँ, पर मेरे अंदर मेंस रिया की कमी है। मेंस रिया एज इन मेरे अंदर इस चीज़ की कमी है कि मुझे, मैं नहीं चाहती कि आप ऐसे कोई ऑफेंस करो, मैं बस आपको इनकरेज कर रही हूँ आउट ऑफ इनोसेंस। तो क्या मैं Abetment करूँगी? नहीं, इस सिचुएशन में मैंने Abetment नहीं किया क्योंकि क्या मिसिंग है? मेंस रिया मिसिंग है। ठीक है, मेंस रिया मिसिंग है जहाँ पे, वहाँ पे तो आप कर ही नहीं सकते हो इस चीज़ को कुछ। तो समझ में आ गया, मेंस रिया मिसिंग है, Abetment नहीं होगा।
अब इसके बाद क्या है, however this position is different in those cases where the state, uh, statute does not require mens rea. अब वहाँ पे जहाँ पे mens rea रिक्वायर्ड नहीं, वहाँ पे देखो Abetment की भी सजा नहीं मिलेगी, सॉरी Abetment की भी सजा मिल जाएगी जहाँ पे mens rea आपका नहीं था। मैंने किसी ऐसी चीज़ के लिए इंस्टिगेट किया जो कि स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी के अंदर आती है, उसे mens rea की ज़रूरत नहीं है, उसका mens rea एसेंशियल एलिमेंट नहीं है। तो ऐसे ऑफेंस के Abetment के लिए जहाँ पे mens rea नहीं है, तो उस ऑफेंस के Abetment के लिए अगर मेरे पास mens rea नहीं है तो फिर मुझे तब भी Abetment की सज़ा मिलेगी, क्योंकि mens rea जब ऑफेंस में मिसिंग है तो mens rea Abetment में मिसिंग हो, Abetment, Abetment में मिसिंग हो तो चल जाता है। ठीक है, आपको समझ में आ गया। केस का नाम क्या है? Sanju versus state of Madhya Pradesh. ठीक है, संजू जी बहुत क्या थे, उनमें mens rea नहीं था, उन्होंने एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं किया था। ठीक है, समझ में आ गया। अब हम करते हैं instigation. Instigation के कुछ तरीके होते हैं, ठीक है, वो सारे हम पढ़ेंगे कि कौन-कौन से instigation के तरीके होते हैं। अब सबसे पहले instigation में आ गया प्रवोक, इंसाइट और इनकरेजमेंट। हमने अभी पढ़ा है प्रवोक, इंसाइट और, अ, इनकरेजमेंट के बारे में कि आप किसी को प्रवोक कर रहे हो, इंसाइट कर रहे हो, इनकरेज कर रहे हो, प्लस आप अप्रूवल भी दे रहे हो। ये हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, क्या आ गया? पी आई ई ए। ठीक है, एक तो ये हो गया पाई आ पाई, ठीक है, आ पाई, ऐसे याद कर लेना, बाकी कई बार वीडियोस देखोगे तो याद हो जाएगा। देखो इसमें आप क्या कर रहे हो, instigation में प्रवोक कर रहे हो, इंसाइट कर रहे हो, इनकरेज कर रहे हो डूइंग ऑफ अनलॉफुल एक्ट। अब कोई लॉफुल एक्ट के लिए आप इनकरेज कर रहे हो तो आप माँ बाप की कैटेगरी में आ गए ना, अनलॉफुल एक्ट के लिए कर रहे हो तो आप एबेटर में आ गए। ठीक है, there is no need of any overt act towards commission of the offence abetted. ये भी हमें पता है कि ओवर्ट एक्ट की ज़रूरत नहीं है, किसमें, instigation में ओवर्ट एक्ट की ज़रूरत नहीं है। तो अब इसमें केस आता है चित्रेश कुमार चोपड़ा वर्सेस स्टेट। इसमें बोला गया था if instigation is by words then words must necessarily and specifically be suggestive of the consequence. अगर आप अपने शब्दों से इंस्टिगेट कर रहे हो, वर्ड से इंस्टिगेट कर रहे हो, तो वो क्या होने चाहिए, सजेस्टिव होने चाहिए। अब आप मान लो अपने शब्दों से कुछ ऐसी बात कर रहे हो जो सामने वाला सजेस्ट मतलब सजेशन ही ना ले पाए, सामने वाले को आपके mens rea मतलब आपके अंदर mens rea है, मैं आपको इंस्टिगेट कर रही हूँ, मेरे अंदर mens rea है, आपने उस बात को वैसे लिया ही नहीं, आपको लगा कि ठीक है बलबला रही है, बोल रही है, ठीक है, सजेशन नहीं लिया, एज अ सजेस्टिव नहीं लिया, तो क्या हो जाएगा, उसको क्या बोलेंगे, ऑब्वियसली Abetment नहीं हुआ है। अब नेक्स्ट इसके बाद क्या आता है, a reasonable certainty to incite the consequence must be shown. देखो कहीं जगह कुछ चीज़ एक्सप्लेन नहीं होगी, समझ में नहीं आएगी, तो वहाँ पे एक वर्ड लगा दिया जाएगा जिसको बोलते हैं रीजनेबल।
वैसे यहाँ पे भी लगा दिया गया है। क्या रीजनेबल सर्टेनिटी होनी चाहिए कि आप इंसाइट कर रहे हो? Incite the consequences must be shown, ठीक है, उसको दिखाना पड़ेगा। नेक्स्ट इसके बाद है, इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं। If A says to B, I am going to kill C, B replies do as you wish and bear the consequences. ठीक है, consequences later A kill C, तो इसमें क्या हो जाता है, B can not be said to instigate the murder of C. अब इसमें मैं आपको बताती हूँ ये किस केस में है, क्वीन वर्सेस मोहित में। इस एग्जाम्पल मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। ए ने बोला बी को कि मैं, यानी कि ए जो है I am going to kill C, B ने बोला मार दो, ठीक है, do as you wish and bear the consequences, जैसे तुम्हारी मर्जी करो, जैसे मम्मी लोग बोलती है ना जो करना है कर, गुस्से में, वैसे इसमें भी बोला। लेटर ए ने क्या किया, ए ने मार दिया, ठीक है, ए ने मार दिया उसको। Here B can not be said to instigate the murder of C, ठीक है, यहाँ पे बी को एबेटर के लिए नहीं वो किया जाएगा, instigation उसने नहीं किया है। There is however certain cases where approval of act leads to instigation. इसने क्या किया है, अप्रूवल किया है, ठीक है, जनरल अप्रूवल जो है उसको instigation की कैटेगरी में नहीं रखा जाएगा, बट एक केस है उसके अंदर रखा जाएगा। कौन सा केस है वो? वो है क्वीन वर्सेस मोहित। अब हम क्वीन वर्सेस मोहित करते हैं। क्वीन वर्सेस मोहित में है a person followed the woman. इसमें क्या क्या हुआ था वो, अ, उसको डिस्कस कर लेते हैं। एक इंसान है, person followed woman preparing for sati and chanted Ram Ram Satya है। He was guilty of abetment by instigation to lead the woman to commit suicide. ठीक है, हमने यहाँ पे अप्रूवल किया है, अप्रूवल जनरली तो नहीं है, बट इस केस में क्वीन वर्सेस मोहित में उसको लिया गया है अप्रूवल एज instigation. नेक्स्ट इसके बाद है approval of an act is another form of instigation but generally passive approval. अब देखो हमने अप्रूवल पढ़ लिया कि जनरली अप्रूवल तो नहीं है, पर इधर कौन सा अप्रूवल है, एक्टिव अप्रूवल है, ठीक है, एक्टिव अप्रूवल। पैसिव अप्रूवल के हाँ कर लो जो करना है, और एक होता है एक्टिव अप्रूवल कि हाँ तुम सही कर रही हो, वाओ बहुत अच्छा है, राम नाम सत्य है, राम नाम सत्य है, ठीक है, ये सब चीज़ें, ये क्या होता है, एक्टिव अप्रूवल होता है। वैसे ही इसमें जैसे कि आप बोल दो अपलोड करो सती माता की जय, तो उनको भी हेल्ड liable किया जाएगा instigation के लिए। अब according to explanation one, a person who by willful misrepresentation or by willful concealment of a material fact which he is bound to disclose voluntarily causes or procures or attempt to cause or procure a thing to be done is said to instigate the doing of the thing. मैंने आपके सामने पढ़ दिया है, पर मैं अभी करती हूँ। अब इसमें क्या है, एक्सप्लेनेशन वन की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। एक्सप्लेनेशन वन में क्या है, विलफुल मिसरिप्रेजेंटेशन या फिर विलफुल कंसीलमेंट, ठीक है, विल है आपकी प्लस मिसरिप्रेजेंटेशन और कंसीलमेंट से आप क्या कर रहे हो, अब आप विलफुल मिसरिप्रेजेंटेशन विलफुल कंसीलमेंट से किस चीज़ का, मटेरियल फैक्ट, मटेरियल फैक्ट के, हाँ ये हो गया material fact which he is bound to disclose. अब आप इसमें क्या हो, बाउंड हो, ठीक है, बाउंड टू डिस्क्लोज। अब आप, अब आप इसमें क्या हो, बाउंड टू डिस्क्लोज हो, वॉलंटरली कॉजेस और प्रोक्योर्स और अटेम्प्ट्स टू कॉज और procure a thing to be done is said to instigate the doing of that thing. अब इधर आप क्या हो, प्रवोक कर रहे हो, इंसाइट कर रहे हो, इनकरेज कर रहे हो, अप्रूव कर रहे हो, पर इसमें एक चीज़ और ऐड कर दो, प्लस हाइड। क्या लिखा है मैंने, आप ऐसी चीज़ हाइड कर रहे हो जो कि आप बाउंड टू टेल थे। जैसे कि मैंने अपनी दोस्त से पूछा, ठीक है, मेरी दोस्त है, मैंने अपनी दोस्त से पूछा प्लीज़ मुझे ये बात बता दो, मुझे उस लड़की के बारे में जानना है। आप क्या बोल रहे हो, आपने बोला उसने मेरे बारे में कुछ बोला, क्या बोला, ठीक है, और मान लो उस लड़की ने बोला कि ये अच्छी लड़की है पर कुछ ऐसे ऐसे काम करती है, और मेरी दोस्त ने मुझे क्या बताया कि उसने बोला तुम ऐसे ऐसे काम करती हो, अच्छी लड़की है वाली बात हटा दी। She is bound to tell me that, she owes me that because मैंने उससे पूछा है और उसने वो बात हाइड करी, ठीक है। ये है तो गॉसिप वाली बात, पर इसमें इसको आपको आराम से समझ में आ जाएगी। उसने मुझसे वो बात छुपा दी और उसकी वजह से मैं इंस्टिगेट हो गई। मैं बोलूँगी मैं अब जाके उससे अपनी दोस्ती तोड़ रही हूँ। इधर ऑफेंस के लिए instigation है, पर मेरे एग्जाम्पल में नॉर्मल किसी नॉर्मल सी बात के लिए instigation है जो कि ऑफेंस में नहीं आता है, इसलिए उसको समझना उसके पैरेलल रख के मैं इंस्टिगेट हो गई कि अब मैं उसको सुना के आती हूँ उसने मेरे बारे में ऐसा कैसे बोला, पर उसने ऐसा नॉर्मल तरीके से बोला, किसी और एक्सप्रेशन में बोला, और मेरी दोस्त जो थी वो बाउंड थी मुझे बताने के, पर उसने मुझे नहीं बताया, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें भी instigation में आ जाएगा। तो कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, पी आई ई ए एच, ठीक है, P I E pi A H, P I E तो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रवोक, इंस्टिगेट, इंकरेजमेंट, ठीक है, बेसिक सी चीज़ें हैं। दो चीज़ हमने इसमें और पढ़ ली है, एक होता है अप्रूवल जो कि होना चाहिए एक्टिव, और ये एच से क्या होता है hide, which was bound to tell, ठीक है, समझ में आ गया। बस वही चीज़ है एक्सप्लेनेशन वन में, अच्छे से कर लेना है इस चीज़ को क्योंकि आप बाउंड टू डिस्क्लोज थे और आपने कैसे डिस्क्लोज नहीं किया, मिस, अ, क्या विलफुल, विलफुल आपने विलफुली क्या किया, wilful misrepresentation, wilful concealment, simple है। नेक्स्ट इसके बाद आते हैं बाय conspiracy. Conspiracy में क्या आ जाता है, एग्रीमेंट। Conspiracy का मतलब क्या होता है, एग्रीमेंट, और इसकी रिक्वायरमेंट क्या है, ओवर्ट एक्ट। अब दो तरह की conspiracy होती है, 120 ए में भी हम पढ़ेंगे और इसमें भी हम पढ़ेंगे conspiracy. Conspiracy का सिंपल मतलब होता है एग्रीमेंट और इसकी रिक्वायरमेंट होती है, अ, overt act. A person is said to abet the commission of an offense by conspiracy when he enters into an agreement with one or more person to do a thing. कितने persons के लिए?
टू प्लस पर्सन्स, ठीक है। क्या रिक्वायरमेंट है इसमें? टू प्लस पर्सन्स होने चाहिए to do what, to do a thing, है ना। In abetment by conspiracy it is required that some overt act और omission needs to be done. अब इसमें ओवर्ट एक्ट प्लस omission, ठीक है, omission, ये दो चीज़ें ऐड कर लो, या तो ये करो या तो ये करो, दोनों में से एक एक चीज़ आप कर सकते हो, ओवर्ट एक्ट या फिर omission. Though actual commission of the offence may not happen. जहाँ पे ओवर्ट एक्ट लिखा होता है वहाँ समझ जाना वो इसलिए लिखा है क्योंकि आप, अ, एक्चुअल एक्ट नहीं कर पाए हो, सिंपल सी बात है। नेक्स्ट इसके बाद है केहर सिंह वर्सेस स्टेट। केहर सिंह, देखो इस Abetment वाले पोर्शन में केहर सिंह वाला केस आपको याद ही रखना है। केहर सिंह वर्सेस स्टेट, इसमें क्या है, It drew a distinction between abetment by conspiracy 107 में और conspiracy under section 120A। हम, अ, इसका डिफरेंस भी आगे जाके करेंगे, ठीक है। कहाँ पे करेंगे हम? हम करेंगे conspiracy वाले पोर्शन में। In former a mere combination of person और existence of agreement is not required. देखो 107 में मेयर कॉम्बिनेशन जो है वो रिक्वायर्ड नहीं है, एग्जिस्टेंस ऑफ अ पर्सन की वहाँ पे एग्जिस्ट कर रहे हैं कि नहीं, ये सब रिक्वायर्ड नहीं है। बट conspiracy में मेयर एग्रीमेंट से काम चल जाता है, ऊपर ओवर्ट एक्ट होना चाहिए, इधर मेयर एग्रीमेंट से काम चल जाता है, ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट इसके बाद है बाय इंटेंशनल एड। इसका क्या मतलब होता है? असिस्टेंस, आप असिस्ट कर रहे हो, ये क्या है? एग्रीमेंट है, ये क्या है? असिस्टेंस है। इंटेंशनल एड का मतलब क्या होता है? असिस्टेंस। अब इसमें क्या है, Abetment by intentional aid के एसेंशियल फीचर्स क्या क्या होते हैं? It should actually be committed and further it is also be to be prove that. एक तो पहले क्या होता है, उसको कमिट करना होता है और बाद में क्या करना होता है, प्रूव। क्या करना होता है प्रूव कि आपने हेल्प ली थी ऑफ एड प्रोवाइडेड, ठीक है। Offence abetted was committed with the help. कोई एक offence हुआ है, आप वहाँ पे खड़े हो, कोई एक offence हुआ है, आप वहाँ पे हेल्प कर रहे हो, ये दो अलग-अलग चीज़ें हैं, ठीक है। तो आपने क्या किया, हेल्प किया है, या फिर क्या किया है आपने, फैसिलिटेट किया है। कोई एक offence हो रहा है, आप वहाँ पे खड़े हो और कोई एक offence हो रहा है, आप उसमें पर्दा डाल रहे हो, कंसील में, इन सब चीज़ों में फैसिलिटेट कर रहे हो ताकि offence का कमीशन हो पाए, ठीक है। ये वाली चीज़ें क्या होती है, इंटेंशनल एड में आती हैं। इंटेंशनल ये वर्ड भी ध्यान रखना है, इसमें आपका mens rea होता है। Mere presence is not equals to intentional aid, इसमें एक्टिव इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी है। मैंने आपको यही एग्जाम्पल्स भी अभी दिए थे। इसका केस लॉ है, केस लॉ याद कर लेना, Trilok Chand versus state of Delhi. Trilok Chand versus state of Delhi, intention to aid is the gist of the offence of abetment by aid. यही बात है, मैंने भी आपको बताया इंटेंशन क्या है, Is equals to abetment. आपके पास इंटेंशनल इंटेंशन है कि आपको एड करना है और इंटेंशनली आपने क्या किया, एड किया, तो वही क्या है, जस्ट है Abetment का। अब हमने कौन सा सेक्शन कर लिया है ये देखना, हमने कर लिया है Abetment ऑफ अ थिंग, इसमें ही सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आ जाती है।
उसके बाद आता है एबेटर, ठीक है। एक तो हो गया हमने Abetment पढ़ लिया, Abetment क्या होता है। अब Abetment कर कौन रहा है, Abetment कर रहा है एबेटर, ठीक है। एबेटर को डिफाइन किया गया है सेक्शन नंबर 108 में, and it provides that a person who abets an offence, ठीक है। क्या abet करता है, एक तो offence हो गया, पहला स्ट्रेट फॉरवर्ड क्या है, offence. दूसरा क्या है, कोई एक ऐसा act which would be an offence if committed by a person capable by law of committing an offence with the same intention knowledge as that of the abettor, ठीक है। एक तो हो गया offence, तो वो खुद में एक offence है, एबेटर ने किया, ठीक है, उसको Abetment की पनिशमेंट मिल जाएगी। सेकंड क्या है, एक एक्ट है जो इंटेंशन की वजह से क्या है, एक offence हो जाता है, तो उसको आपने उसी इंटेंशन नॉलेज Abetment, एबेटर के इंटेंशन नॉलेज के साथ किया तो वो क्या हो जाता है, एबेटर ही हो जाता है और वो Abetment में कन्वर्ट हो जाता है। नेक्स्ट, इसके बाद इसके कुछ एक्सप्लेनेटरी क्लॉजेस हैं, एक्सप्लेनेशन 1 से लेकर के एक्सप्लेनेशन 5 तक एक्सप्लेनेटरी क्लॉजेस हैं। अब सबसे पहले क्या है, Abetment of illegal omission is also an offence, illegal omission तो ऑब्वियसली offence होगा। सेकंड क्या है, कमीशन ऑफ एबेटेड एक्ट और causing of effect requisite for offence not required. अब देखो commission of abetted act, commission जो है एक एक्ट का कमीशन जरूरी नहीं है कि वो हो जाए। थर्ड है person abetted need not be capable of having mens rea. अब जो पहले ये तो हो गया, ये हो गया एबेटर, दूसरा क्या हो गया पर्सन एबेटेड, छोटा बना देते हैं उसको, उसके पास mens rea की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि उसके बाद mens rea हो। नेक्स्ट इसके बाद आ जाता है एक्सप्लेनेशन 4। एक्सप्लेनेशन 4 बात करता है Abetment of, uh, abetment of any offence is also an Abetment, ठीक है। देखो ये हो गया फर्स्ट पर्सन, दूसरा भी क्या हो गया एबेटर, फिर तीसरे ने काम किया, तो इसमें क्या हो गया, इसने इसको abet किया, फिर इसने इसको abet किया। Abetment of an abetment is also an offence, ठीक है, ये भी क्या हो जाएगा, एक offence हो जाएगा। नेक्स्ट इसके बाद आ जाता है एक्सप्लेनेशन 5 में, abettor need not concert with the person executing the act abetted, ठीक है, जरूरी नहीं है कि वो कॉन्सर्ट करे with the person executing the act abetted. अब इसके बाद एक्सप्लेनेशन 1 टू 5 में एक बार आपको, आपको अच्छे से बता देती हूँ। एक्सप्लेनेशन 1 क्या बात करती है, the abetment of illegal omission of an act may amount to an offence although the abettor may not himself be bound to do that act, ठीक है। क्या है, abetment of illegal omission is also an offence. अब देखो abet, देखो abetment of the illegal omission, हमने इसमें इलीगल omission के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, इलीगल omission के बारे में बात कर रहे हैं। Of an act may amount to an offence, वो offence हो सकता है, ठीक है, it may amount to an offence although the abettor, एक हो गया एबेटर, एक हो गया एबेटी, ठीक है, abettor may not himself be bound to do that act, वो खुद से बाउंड नहीं है। अब इसका एग्जाम्पल दे देती हूँ, A a student instigates B, A है, फर्स्ट एक्सप्लेनेशन 1 को देखो, ठीक है, ए है वो क्या है, स्टूडेंट है, ठीक है। वो क्या करता है, इंस्टिगेट करता है किसको, बी को। वो क्या है, पुलिस ऑफिसर है। To illegally abstain from duty to prevent the omission of the cognizable offence, वो उसको क्या करता है, रोकता है, ठीक है, omission, इलीगल omission करता है ताकि एब्सटेन कर सके उनको ड्यूटी प्रिवेंट करने से, उनकी खुद की ड्यूटी प्रिवेंट करने से। The commission of the cognizable offence which was being committed in his presence, उनके प्रेजेंस में जो offence हो रहा था। In this case A may not be guilty of offence because A is not bound to prevent the cognizable offence but still he is guilty of abetment of offence, ठीक है। अब तीसरा बंदा यानी कि सी कोई offence कर रहा था और उसने, हालांकि वो बाउंड नहीं था उनको हेल्प करने के लिए, पर उसने जब रोका तो वो क्या हो गया, उसने Abetment कर दी। ये इसके एक्सप्लेनेशन में है, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद आते हैं हम लोग एक्सप्लेनेशन 2 में। एक्सप्लेनेशन 2 बात करती है किस चीज़ की, कमीशन ऑफ एबेटेड एक्ट और causing of effect requisite for, uh, offence not required. अब देखो कमीशन, अब इसमें भी एग्जाम्पल है, ए इंस्टिगेट्स बी, क्या है, ए जो है वो इंस्टिगेट करता है किसको, बी को करता है, टू मर्डर सी, ठीक है, सी का खत्म करने के लिए, मर्डर करने के लिए। बी रिफ्यूजेस टू do so, B बोलता है मैं नहीं करूंगा, ठीक है। A is guilty of abetting B to commit murder, लेकिन ए ने तो अपना काम कर दिया ना, Abetment तो हुआ ना, ठीक है, Abetment जो है वो हो गया, तो वो क्या हो गया, Abetment के अंडर में आ गया और वो क्या है, एक एबेटर है। नेक्स्ट इसके बाद आते हैं हम लोग एक्सप्लेनेशन 3 में। Person abetted need not be capable of having mens rea. अब इसमें सिंपल सा मैं एक एग्जांपल दे देती हूँ कि A with guilty intention abets a child to commit an act which would be an offence. Child के पास mens rea तो नहीं होगा if committed by a person capable by law to commit an offence, ठीक है। हेयर जो है यहाँ पे A is guilty of abetment whether or not the offence is committed. इसमें भी वही है कि केपेबल, अ, ज़रूरी नहीं है, नीड नॉट बी केपेबल। मान लो ए है वो बी को इंस्टिगेट कर रहा है, बी छोटा बच्चा है, पर ए जो है वो सी को इंस्टिगेट कर रहा है, सी बड़ा बच्चा है, ठीक है, अ, 18 प्लस है, तो क्या हो जाएगा, इसके पास है नॉलेज, पर इसके पास आप बोल दोगे मैंने तो एक छोटे बच्चे को चोमू बना दिया था, ऐसी बात नहीं, पर तुमने क्या है Abetment किया, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि ये mens rea फॉर्म कर सके, तुमने अपना काम कर दिया, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, इसको एक्सप्लेनेशन 3 में डालेंगे। इसको मैं याद करवा दूंगी आगे कि कैसे इसको याद करना है, एक्सप्लेनेशन 1 में क्या है, 2 में क्या है। नेक्स्ट इसके बाद आते हैं एक्सप्लेनेशन 4 में। एक्सप्लेनेशन 4 बात करता है abetment of abetment of an A offence is also an offence. अब इसको मैं एग्जांपल से बता देती हूँ, A instigates B to instigate C to murder Z, मैंने आपको एग्जाम्पल ऑलरेडी दिया था। तो B accordingly instigate C, C to murder Z and C commits the offence. In this case A is also liable to be punished for abetment, ठीक है। ए बी सी वाला केस है तो इसको तो Abetment की सज़ा मिलेगी, इसको भी मिलेगी, है ना, ये वाला समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट करते हैं explanation 5, abettor need not concert with person executing the act abetted. अब इसमें मैं बता देती हूँ, it is not necessary for the commission of the offence of abetment by conspiracy that the abettor should concert the offence with the person who commits it, ठीक है, conspiracy की बात की जा रही है इसमें।
अब इसमें सफिशिएंट क्या होगा? It is sufficient if he engages in the conspiracy in pursuance of the, of which the offence is committed. ठीक है, यहाँ पे बैठ करके conspiracy फॉर्म कर रहा है, मान लो ए है बी है, conspiracy कर रहे हैं, अब बी गया काम करने, ठीक है, तो ज़रूरी नहीं है कि ए को वहाँ पे प्रेजेंट होना ही चाहिए, ए ने यहाँ पे अपना काम कर दिया है, Abetment हो चुका है। ठीक है, इतना समझ में आ गया है, इतना ही है हमारा किसमें, एक्सप्लेनेटरी क्लॉजेस में। नेक्स्ट इसके बाद देखते हैं Abetment of offences outside India. ये कौन सा सेक्शन है? Section 108 है, कई बार हम लोग भूल जाते हैं तो इसको कर लेना। It provides that person abets an offence who in India abets the commission of any act. अब देखो, अब Abetment आउटसाइड इंडिया, इसका केस देख लो, queen emperor versus Ganpat Rao Ramchandra. ठीक है, ये अच्छा केस है। इसमें क्या किया गया था, हेल्ड किया गया था Abetment in India by any Indian citizen of an offence committed in a foreign country was not punishable. For example, A जो है इंडिया में है, instigates B foreigner in Nepal to commit murder in Nepal, A is guilty of abetting murder. ठीक है, अब हमें पता चल गया दोनों सेंटेंस में अलग अलग बातें की गई हैं। तो दोनों सेंटेंस में अलग अलग बातें क्यों की गई हैं? क्योंकि क्वीन एम्प्रेस वर्सेस गणपत राव रामचंद्र का जो है ये डिसीजन जो है ये ओवर रूल हो गया है। क्या हो गया है? ओवर रूल हो गया है बॉम्बे हाई कोर्ट द्वारा जो दिया गया था। ठीक है, और क्यों ओवर रूल हुआ है? क्योंकि बाद में ये प्रोविजन ऐड कर दिया गया है ताकि आप उसको कर सको। अरे यार, दो, दो कंट्रीज हैं, दो कंट्रीज के बीच में कुछ हुआ है, इधर उधर हुआ है, तो ये तो एक तरह से लैक्यूना इन लॉ हो जाएगा ना, 108 ए, इसलिए ऐड कर दिया है। नेक्स्ट इसके बाद आता है liability of abettor. Liability of abettor when offence abetted is committed, liability of abettor when offence abetted is not committed. ठीक है, दो तरह की चीज़ें हैं। अब इसमें सेक्शंस हम देख लेते हैं, हमने कौन कौन से सेक्शन कर लिए हैं, 107 कर लिया है, 108 कर लिया है। ठीक है, ये हमारे कवर हो गए हैं। नेक्स्ट इसके बाद कौन सा सेक्शन बचा है, 109, 10, 11, 13, 14। ठीक है, 12 हम देख लेंगे बाद में। और फिर इसके बाद क्या है हमारा यहाँ पे, offences not committed 15 and 16, 115, 116। अब हम देखते हैं 112 में क्या है, one zero two, one one two में abettor when liable to cumulative punishment for act abetted and for act done. Cumulative punishment के बारे में है, ठीक है, इसलिए इसको इसमें नहीं किया गया है। अब सबसे पहले हम ये वाला करते हैं, liability of abettor when offence committed, यानी कि इधर हम लोग क्या लगा लेंगे, रेड मार्क नहीं लगाएँगे, इधर हम लोग कौन सा मार्क लगाएँगे, हम लोग इधर ब्लू मार्क लगा लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हो गया है। Wait a second, offence committed, commit हो गया offence. Liability of abettor when offence abetted is committed is categorized in the following ways. Following ways में कैटेगराइज्ड है, तो चलिए करते हैं। सबसे पहले offence abetted committed in consequence of abetment. ठीक है, अब देखो नीचे मैंने ना इससे रिलेटेड डायग्राम्स बना दिए हैं, बस उसको पढ़ते जाना। तो कितनी सज़ा मिलेगी, इक्वल सज़ा मिलेगी। पहले मैं ये बता देती हूँ, फिर मैं आपको रीड आउट कर दूंगी, वो आप लिख लेना। इक्वल पनिशमेंट 109 में मिलेगी। Then इसके बाद क्या है, 110 में सेम पनिशमेंट मिलेगी। क्यों? Person abetted does act with different intention from that of abettor. क्या है, डिफरेंट इंटेंशन है, पर तब भी आपको क्या मिलेगी, सेम पनिशमेंट मिलेगी, हालांकि इसमें इंटेंशन और नॉलेज मिसिंग है।
नेक्स्ट क्या है third, one act abetted but different act done, ठीक है, तो जो किया जाएगा उसकी सजा मिलेगी, इसलिए टिक मार्क है फॉर व्हाट इज डन। 112 हटा दो। 113 में क्या है, act committed but different act caused. अब इसमें भी क्या है, जो अगर डिफरेंट इफेक्ट कॉज हुआ है तो डिफरेंट इफेक्ट के लिए मिलेगा। और 114 में क्या है, abettor present at the time and place of commission, present है तो कंस्ट्रक्टिव लाइबिलिटी फॉर्म होगी, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग 109 से 114 कर लेते हैं। 109 में है it provides that whoever abets any offence shall if the act abetted is committed, ठीक है, एक्ट जो है abet हुआ है वो कमिट हो गया है कॉन्सिक्वेंस ऑफ abet में, तो और कोई भी एक्सप्रेस प्रोविजन प्रोवाइड नहीं है, किसमें 109 में कोई एक्सप्रेस प्रोविजन प्रोवाइड नहीं किया गया है, तो क्या हो जाए, देखो एक्सप्रेस प्रोविजन प्रोवाइड किया गया तो आप 109 में क्यों ही आओगे, है ना। एक्सप्रेस प्रोविजन इसमें प्रोवाइड नहीं किया गया है, इसलिए आपके, आपको कितनी सजा मिलेगी, punish with the punishment provided for the offence, ठीक है, इसलिए आपको कितनी सजा मिलेगी, इक्वल सजा मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद क्या है, person abetted does act with different intention from that of abettor. आप डिफरेंट एक्ट कर रहे, अ, आपने डिफरेंट एक्ट, अ, डिफरेंट इंटेंशन से किया है, ठीक है, यानी कि आपको लगा था कि मैं इसको मारने जाऊंगा, पर आप उसको, अ, सिर्फ चोट मार के आ गए, ठीक है, आप इंटेंशन से गए थे कि आप चोट मार के आओगे और आपने मार दिया। मार दिया वाला इंटेंशन किसका है, मार दिया वाला इंटेंशन तो एबेटर का है। फॉर एग्जाम्पल ए है, बी है, ए ने बी को इंस्टिगेट किया कि तुम उसको सी को बस मार के आओ, ठीक है, हर्ट करके आओ, ठीक है, मार के आओ। अब इसको लगा कि चलो हर्ट करने से उसको वो क्या हो जाएगा, वो मर जाएगा, पर इसने इसको ये नहीं बताया था कि हर्ट करने से जो है वो सच में मर जाएगा, क्योंकि उसको प्रॉब्लम, सीवियर प्रॉब्लम है, इसको लगा ये बच जाएगा, ठीक है, हर्ट ही तो करना है, ये गया था हर्ट करने और इसका इंटेंशन था मर्डर करने का, और ये इसको गया, इसने इसको बोला कि तुम बस उसको हर्ट कर दो, ये गया हर्ट करने और इसको पता था कि म-, अगर उसको उतना सा हर्ट हुआ तो उसको मर्डर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसके पास स्पेशल नॉलेज थी इस चीज़ की, हमने पढ़ा है ना सेक्शन नंबर 300 में स्पेशल नॉलेज है आपकी, तो आप मर्डर के अंदर आओगे, ठीक है, तो वैसे ही आपने उसको हर्ट कर दिया और वो मर गया। तो क्या है यहाँ पे डिफरेंट इंटेंशन की बात की गई है कि डिफरेंट इंटेंशन है इनके। नेक्स्ट, तो इसमें क्या हो जाएगा, सेम पनिशमेंट मिलेगी 110 में। नेक्स्ट है one act abetted but different act done. अब एक है, तो फिर क्या हो जाएगा, फॉर व्हाट इट्स डन। अब लेकिन एक चीज़ है, देखो सेक्शन नंबर 109 में एक बार फिर से बताना चाहती हूँ, इसमें केस लॉ है Sohan Lal at the rate Sohan Lal, ठीक है, at Sohan Lal versus state of Punjab. इसमें क्या किया गया था, Offense under section 109 actually constitutes a substantive offense and it may be so charged. It creates a distinct offense though punishable in the context of other offense. ठीक है, ये क्या है, distinct offense है।
नेक्स्ट इसके बाद है पर्सन एबेटेड, तो वो भी सेक्शन नंबर 110 में हमने पढ़ लिया कि इसमें क्या हो जाएगा, provides that if the person abetted does an act with different intention or knowledge from that of the abettor, then the abettor will be punished with the punishment provided for the offense which would have been committed if the act had been done with the intention or knowledge of the abettor. तो उसको किस चीज़ की पनिशमेंट मिलेगी? Intention ऑफ एबेटर, ठीक है, intention of abettor जैसी होगी, जैसे उसको मर्डर की थी तो उसको किसकी सज़ा मिलेगी? मर्डर की ही मिलेगी। नेक्स्ट इसके बाद है one act abetted but different act done. एक एक्ट एबेट किया था, दूसरा किया गया। अब इसमें क्या है, सेक्शन नंबर 111 क्या प्रोवाइड करता है? When an act is abetted and a different act is done, the abettor is liable for the act done in the same manner and to the same extent as if it had directly been abetted. ठीक है, एक काम बोला था, दूसरा किया, तो क्या हो जाएगा, उसको सेम एक्सटेंट के लिए liable किया जाएगा। कितना किया जाएगा liable? Same extent and same manner, same extent और सेम मैनर की तरह। नेक्स्ट इसके बाद है act abetted committed but different effect cause. ठीक है, act abetted committed but different effect cause, effect ही दूसरा आ गया किसमें, सेक्शन नंबर 113 में, 12 हटा दो। इसमें क्या है, it provides that when an act is abetted with the intention on the part of the abettor of causing a particular effect and an act for which the abettor is liable in consequence of the abetment causes a different effect from that intended by the abettor. हमने एबेट किया, हमने, मैं एबेटर हूँ, जैसे मैंने सोचा कि कुछ और होगा पर हो कुछ और गया, इफेक्ट कुछ और कॉज हो गया, एक्ट भी वही किया था। The abettor is liable for the effect cause. किसके लिए liable हो गया आप, किसके लिए liable हो गए? फॉर द इफेक्ट कॉज। ठीक है, ये देखो, ये मैंने बताया ना, for the effect cause. Next है abettor present at the time and place of commission of offence. Abettor जो है वो प्रेजेंट है time place of commission of offence. अब इसमें क्या है, provides that whenever any person who is absent would be liable to be punished as an abettor is present. अब यहाँ पे तो दिक्कत ही हो गई कि वो वहाँ पे प्रेजेंट ही है, ठीक है, shall be deemed to have committed the offence himself. Deem किया जाएगा कि आपने वो ऑफेंस खुद किया है, आपको एबिटर की तरह सजा नहीं मिलेगी। सुप्रीम कोर्ट ने एक केस में बोला है, क्या केस का नाम है, Kulwant Singh versus state of Bihar. इस केस को लिख लो, क्या है, Kulwant Singh versus state of Bihar, 114 के अंदर है सेक्शन नंबर। तो इसमें क्या बोला गया है, actual presence coupled with prior abetment can mean nothing else but participation. Equals to, क्या इक्वल्स टू हो जाएगा, पार्टिसिपेशन। ठीक है, आपने चकल्लस की, आपने गॉसिप किया, पहले जाकर के एबेट किया, फिर इसके बाद आप सोचे ये तो काम नहीं कर पाएगा, चलो मैं वहाँ खड़ा होकर देखता हूँ, क्योंकि आपको क्या हो रही थी, इनसिक्योरिटी हो रही थी, तो उसको क्या बोला जाएगा, पार्टिसिपेशन।
Act abetted participation हो जाएगा, ठीक है, it is equals to participation. In this case it is not essential that abettor should share any common intention. अब इसमें कॉमन intention की बात क्या आ गई, सेक्शन नंबर 34 शेयर करना जरूरी है? नहीं, कॉमन intention शेयर करना जरूरी नहीं है with the abetted person और should have actually participated. अब पार्टिसिपेशन जरूरी है? नहीं, जरूरी नहीं है कि आप भी चा-, चाकू मार रहे हो किसी को तो उसका हाथ पकड़ के बर्थडे केक की तरह काट दो उसे। In the commission of the offence mere presence would be sufficient to make him liable. इसमें क्या लिख दो, mere presence is equals to participation. आपने पार्टिसिपेट किया, अब आपको उसकी सजा मिलेगी। तो हमारा क्या कंप्लीट हो गया, हमारा कंप्लीट हो गया कि आपने liability of abettor when offence committed, अब ऑफेंस कमिटेड हो गया है। अब दूसरा आ जाता है ऑफेंस not committed. लाइबिलिटी हो जाएगी कब, जब ऑफेंस कमिट नहीं किया गया। इसमें क्या है, liability of abettor when offence abetted is not committed is categorise in following ways. कौन सा वेज है, एक तो 115 और दूसरा 116। 115 में क्या है, abetment of offence punishable with death और इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ। आपने कोई ऐसा ऑफेंस का Abetment किया है, ठीक है, जो कि पनिशेबल है किससे, डेथ इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ, और दूसरा क्या है, पनिशेबल विद ओनली इम्प्रिजनमेंट। अब 115 पढ़ते हैं हम लोग। 115 में क्या है कि अगर डेथ या फिर इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ है, कोई एक ऐसा एक्ट करने के लिए सज़ा इतनी मिलेगी, shall if that offence, uh, be not committed in consequence of the abetment. अब देखो कोई एक ऐसा ऑफेंस है, मान लो मर्डर ही है, मर्डर के लिए डेथ या फिर लाइफ इम्प्रिजनमेंट मिलता है और मर्डर नहीं कॉज हुआ, ठीक है, और उसका Abetment के लिए कितनी सजा मिलेगी, नो एक्सप्रेस प्रोविजन भी मेड नहीं किया गया है, तो it be punished with imprisonment which may extend to 7 years, 7 साल की सजा मिलेगी। अब इसमें क्या है, if any act for which the abettor is liable in consequence of the abetment, कि Abetment के कॉन्सिक्वेंस में कोई और एक और एक्ट के लिए liable है which causes hurt to any person is done, the abettor shall be liable to imprisonment for a term which may extend to 14 years. तो it can be increased to 14 years अगर Abetment plus any consequence हो जाता है, ठीक है। And shall also be liable to fine obviously. For example, अब example मैं देती हूँ, ठीक है, example इधर देख लेते हैं। A instigates B to murder Z, ठीक है, the offense is not committed. अब ये जो है ये जिंदा है अभी भी। If B had murdered Z he would have been subject to punishment of death. अगर B ने इसको मर्डर कर लिया, Z को मार दिया होता तो is equals to death punishment मिलती, ठीक है, किसको, इसको मिलती डेथ पनिशमेंट। पर क्या हुआ, he would have been subject to or imprisonment for life. Therefore A is liable to imprisonment. A जो है वो कितना liable होगा for imprisonment which may extend to 7 years, तो 7 साल की सज़ा मिलेगी इसे, फाइन मिलेगा। And if any hurt be done, अब Z को मारा नहीं है, ठीक है, Z मरा नहीं है तो हर्ट कॉज हुई है लेकिन, तो क्या हो जाएगा, उसको प्लस पूरी 14 इयर्स की सज़ा मिल जाएगी, ठीक है। He will be liable to imprisonment for a term which may extend to 14 years. और ज़रूरी नहीं है 7 से 14 साल की सज़ा मिल जाएगी। तो ये वाला आई होप आपको एग्जाम्पल समझ में आया हो। नेक्स्ट इसके बाद आते हैं सेक्शन नंबर 116 में। 116 किस चीज़ की बात करता है कि कोई एक ऐसा ऑफेंस के लिए आपने इंस्टिगेट किया है जो सिर्फ क्या है, इम्प्रिजनमेंट से, अ, वो है पनि-, पनिश किया जाएगा, डेथ सेंटेंस और लाइफ सेंटेंस से नहीं किया जाएगा। तो इसमें क्या है, कोई भी एक ऐसा ऑफेंस है बी नॉट कमिटेड, कमिट नहीं हुआ है। इनमें देखो, इसमें बेसिक बात यही है कि, अ, सॉरी, ठीक है, ऑफेंस जो है वो कमिट नहीं हुआ है, तो वही बात है इसमें कि ऑफेंस कमिट नहीं हुआ है, इधर भी ऑफेंस कमिट नहीं हुआ है और कोई एक्सप्रेस प्रोविजन भी प्रोवाइड नहीं है, तो be punish with the imprisonment for a term which may extend to 1/4 part of longest term provided for that offence. कितना, एक चौथाई, with such fine as is provided for the offence, और फाइन उतना ही लगेगा। अब इसमें भी क्या है कि देखो कमीशन, अ, अगर क्या है, एबेटर और the person abetted is a public servant. अब इसमें क्या है, बट आ गया, पब्लिक सर्वेंट है, मान लो पुलिस वाले हैं, अगर क्या है एबेटर जो है, एबेटर जो है वो क्या है, पब्लिक सर्वेंट है, या फिर, अ, एबेटर या फिर एबेटी जो है वो पब्लिक सर्वेंट है, whose duty is to prevent the commission of such offence, the abettor shall be punished with imprisonment for a term which may extend to one half. इनको सज़ा कितनी मिलेगी, हाफ की मिलेगी, इनको ज़्यादा सज़ा मिलेगी और फाइन जितना भी प्रोवाइडेड है। एग्जाम्पल क्या है, A offers a bribe to B, A क्या करता है, ऑफर करता है बी को ब्राइब, ठीक है, a public servant as a reward for showing A some favour in the exercise of B's official function. B refuses to accept the bribe, A is punishable under this section. B क्या कर देता है, रिफ्यूज़ कर देता है, तो ए क्या हो जाएगा, ए को एक वन हाफ ऑफ ऑफेंस मिलेगी। और अगर बी ले लेता है, बी किसी को इंस्टिंक्ट, मतलब इन दोनों में से कोई भी क्या होना चाहिए, पुलिस ऑफिसर, पब्लिक सर्वेंट कोई होना चाहिए, ठीक है। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया हो। मैं इसके कुछ क्वेश्चंस बता देती हूँ प्रीवियस ईयर जो आए थे, जैसे कि डीजीएस में आया था explain the difference between criminal conspiracy and abetment, ठीक है। तो वो डिफरेंस जो है वो बहुत ज़रूरी है समझना कि क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी और Abetment के बीच में डिफरेंस क्या है। वो मैं आपको कौन से उसमें करवाऊंगी, वो मैं आपको कॉन्स्पिरेसी में ही करवा दूंगी, ठीक है। इसका डिफरेंस तो उधर देख लेना। नेक्स्ट इसके बाद और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए थे कि, उम, एक सेकेंड मैं एक बार चेक कर रही हूँ। What is abetment, what are the various methods by which abetment is possible. Methods बताने हैं, ठीक है। मेथड्स में क्या आ गया, instigation, पाई मैंने बताया था ना, P I instigate, I for instigation, and, uh, फिर इसके बाद एक बार देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं, मुझे भी एकदम से, हाँ सॉरी, instigation हो गया, instigation का पाई है, सॉरी, instigation हो गया, conspiracy हो गया जो हमें आगे भी करना है, और इंटेंशनल एड हो गया, ठीक है। क्या हो गया, आई आई सी, आई सी आई, क्या हो गया इधर उस क्वेश्चन का आंसर, आई सी आई, आई सी आई, ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट इसके बाद क्वेश्चन हो जाएगा, हम्म, कोई अच्छा क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है। देखो मेनली जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो इस चीज़ से रिलेटेड पूछा जाएगा कि Abetment क्या है, यानी कि 107 सेक्शन से पूछा जाएगा, 108 से पूछा जाएगा। इससे ज़्यादा अगर किसी से पूछा जाएगा तो मुझे नहीं लगता ऐसा पूछा जाएगा, पर 109 से लेकर के 120 तक आपको करना ही है। हमने कितने सेक्शंस कर लिए हैं? 109 से हमने 116 तक कर लिए हैं। 117, 18, 19, 20 क्या है? 117 abet, abetting commission of offence by the public और बाय मोर देन 10%, दस दस से पब्लिक या फिर 10% से ज़्यादा, यानी कि झुंड हो गया। Concealing design to commit offence punishable with death, अब उसको कंसील कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट है public servant concealing design, concealing design to, uh, commit offence punishable with imprisonment. अब देखो ये मैंने आपको बताया था कंसीलिंग, uh, ये वाला पनिशमेंट विद डेथ, तो इसी के साथ कर लेना 118, और फिर इसके बाद इधर आ गया पब्लिक सर्वेंट वाला भी इधर आ गया 119 पब्लिक सर्वेंट और कंसीलिंग डिज़ाइन टू कमिट, और फिर इसके बाद ये इसके साथ आ गया, सॉरी हाँ, और फिर ये इसके साथ आ गया 119, ठीक है, ये आ गया आपके पास, सॉरी 120। मैं फिर से पढ़ के आपको बता देती हूँ क्या है। 118 concealing design to commit offence punishment with death और इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ, इस चीज़ को आप क्या कर रहे हो, कंसील कर रहे हो, तो 15 के साथ 18 आ गया। नेक्स्ट है 119 public servant concealing design to commit offence, ठीक है, ये वाला पब्लिक सर्वेंट वाला आ गया 119 में, और इधर वाला क्या आ गया कंसीलिंग में 120 concealing design to commit offence punishable with imprisonment, ये क्या है इम्प्रिजनमेंट, इसको कंसील कर रहे हो तो कौन से सेक्शन में आ गया 120। तो आई होप आपको ये समझ में आया हो अच्छे से। 118, 120 और 119 भी हमने कर लिया है। एक सौ स-, हमने क्या छोड़ा है 117 और एक सौ बी, अ, 112, तो वो एज सच इंपॉर्टेंट नहीं है, मेंस के पर्पज से जितना इंपॉर्टेंट है, साथ में प्री वाला भी मैंने आपको बता दिया है, उतना करवा दिया है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, और अगर अच्छा लगा है तो please do like share comment and please do subscribe.